नमस्कार दोस्तों संस्क्रत्वागिश्वरिक अक्षा में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूँ प्रतिभा आर्या दोस्तों नेट जयारफ की परिक्षा में जो हमारा अभिलेक वाला पाठेक्रम जुड़ा है उसके अंतरकत अब तक हम 5 वीडियो में पढ़ चुके हैं इ पश्चात और गुप्तकालिन और मोरेकालिन अभिलेकों की तुलना करने के पश्चात अब हम अध्यन करेंगे रुद्रदामन का इससे पहले हमने आज ही सुबह गिरिनार के अभिलेकों का अध्यन किया था अब हम रुद्रदामन का जो जूनागड अभिलेक है इसके तो कौन है लगबग सभी परिक्षाओं में यह पूछे जाते हैं जहां भी इंडियन हिस्ट्री पूछे जाती है तो रुद्रदामन के अभिनेक के विश्य में हम बात करें तो देखें कि सबसे प्राचिन भारत वर्ष का सबसे प्राचिन जो अभिलेक है यानि कि जितने भी अभिलेक हमें प्राप्त हो रहे हैं ब्रह्मी लिपी में उन ब्रह्मी लिपी में सबसे प्राचिन तम अभिलेक रुद्रदामन का अभिलेक है अब इसके अंतर का देखते हैं कि रुद्रदामन कौन है दोस्तों भारत वर्ष पर समय समय पर अनेक जातियों ने अनेक लोग उन्हीं के अंतरगात एक प्रकार की जाती है जिसे हम शक कहते हैं यही शक वो है जिने इतिहासकार सीथियन के नाम से कहते हैं सीथियन जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि शक को सीथियन कहा जाता है कई जगा ऐसा कहा जाता है कि जो आ रहे हैं यह शक सी थी इनकी संस्ताने हैं लेकिन कुछ भारती इमत जो है वो यह मानते हैं कि जो आ रहे हैं राजपूत है वो यहीं भारत के ही निवासी है तो इस प्रकार शक जो जाती है शक जो है ये एक विदेशी जाती है इन्होंने अब उत्तर पश्ची में या निकि भारत का जो उत्तर पश्ची में देखिए भारत के अंतरगत जब कभी भी कोई आक्रमन हुआ है वो सबसे ज्यादा जो आक्रमन हुआ है वो इस एरिया में हुआ है ऐसा क्यूं ह कि बाकी 3 और से हमारी प्राक्रतिक सीमाओं से आबद हमारी सीमा है भारत वर्श की किवले एक यह जगए बच्छती है। जहां से कभी शक, कभी हून, युनानी और यहूदी जितने भी लोग हैं यवन हैं इन सभी लोगों ने इसी ही क्षेतर में आकर के आक्रमन किया है और ये बहुती महतोपूर्ण ख्षेत्र भी है तो जो शक है उन्होंने भी जो शक समवत सतर से लेकर के नभ्य तक ये जो समय रहा है यदि हम इसमें इस्वी सन जोडते हैं आपको पता है इस्वी सन जब जोडेंगे तो 78 इसमें प्लस कर देंगे तो लगबग 130 से 150 इस्वी तक का जो समय है ये शक समवत का रहा है शक रजाती का रहा है भारत के उपर इनका शासन रहा है तो इसी बीच में हम बहुत सारे राजाओं की विशह में पढ़ते हैं तो ये जो शक जाती है ये शक जाती भारत में शासन करने के लिए आई थी और सबसे पहले इन्होंने जो भारत के इस और के क्षेत्र हैं जितने भी इस और के जितने भी क्षेत्र है ना यहां चाहे वो पंजाब है महाराश्ट्र है या उज्जेन है मतुरा है यहां के जितने भी क्षेत्र हैं यहां आकर के उन्होंने सबसे पहले अपना अधिकार स्थ था तो यहां आने के बाद उन्होंने बहुत सारे अपने शिक्षा कला संस्कृति के क्षेतर में परिवर्तन किये तो इनहीं में एक राजा हुआ रुद्रदमन यह रुद्रदमन शक राजा था देखिए शक शासनकाल के अंतरगत जो शासन विवस्था थी वो पारसीक शत्र प्रणाली इसे कहते हैं इसमें क्या होता है कि एक प्रांत में दो राजा होते हैं एक प्रांत में दो राजा होते हैं जो बड़ा राजा होता है यह महाक्षत्रप और चोटा राजा होता है यह क्षत्रप एक प्रांत में दो राजा और यह दोनों राजा क्या होते थे पित चलती थी तो महाक्षत्रप पिता और क्षत्रप पुत्र या कोई भी उत्रादीकारी जो होता था वो होता था तो इस प्रकार महाक्षत्रप और क्षत्रप के नाम से एक प्रांतवी दो राजा राज करते थे इनका जो शकों का मुख्य जो केंद्र था वो उज्जेन महाराष और इसन ने आगे शकों के चस्टन वर्ष का संस्थापन किया यानि कि वह संस्थापक था जस्थन वर्ष का तो जो ज़елिक्षतरप थे इने के उत्तरादीकारी की रूप में कारे करते थे तो इस प्रकार से यह सबसे पहले क्षत्रप हुए यह बहुत ही शक्तिशाली हुए इन्होंने अपना एक वन्ज चलाया और उसके बाद चश्टन ने यह जो चश्टन है न चश्टन इसने लगबग 130 इसवी के लगबग शासन किया अब उसके पश्चाद इसका पुत्र होता है जैदमन यह जो जैदमन है यह क जादा काम नहीं करता कुछ ही समय में व्रृत्ति हो जाती है इसलिंए दादा है चश्टन यह अपने पुत्रकू क्षत्रप नेयुक्त कर देता महाक्षत्रप कौन बना हुआ था चश्टन तो इस प्रकार ये दादा और पोता मिल करके शासन करते हैं उज्जेन के पूरिक शेत्र में ठीक है अब ये जो रुद्रदमन है ये रुद्रदमन शक प्रजाती की शक जुजाती था उसका सबसे शक्ति शाली राजा था इसके की उबलब्दियों के विशय में अभिलेक लिखवाए और वही जो अभिलेक है दोस्तों ये रुद्रदमन का अभिलेक कहलाता है अब ये है कहां रुद्रदमन का अभिलेक है जुनागड में जुनागड कहां है गिरनार गुजरात में अब ये ध्यान रखना है कि जो गिरना इसमें दो तीन अभी राजाओं के अभिलेग हैं, एक अशोक का हम पढ़ चुके हैं, एक इस समय हम पढ़ रहे हैं रुद्र दामन का और एक तीसरा है समद्र गुप्त का, ठीक है, लेकिन जो जुनागड अभिलेग के नाम से प्रसिद्ध है, वो रुद्र दामन का है, अश अभिलेग की लिपी कौनसी है ब्राम्मी जबकि भाषा कौनसी है संस्कृत यानि कि विदेशी प्रजाती जब भारत में आई थी राज करने के लिए तो उन्होंने भी कौनसी भाषा और लिपी को अपनाया भारती भाषा संस्कृत को और ब्राम्मी लिपी को उन्होंने अप अब हम जानते हैं कि कि जब कभी भी शख समवत को ईसवी सन में जब हम बदलते हैं तो उसमें 78 का योग कर देते हैं तो जब शख समवत 72 में उतकेर्ण करवाया यदि वो ईश्वी सन में पूछे तो इसमें 78 प्लस करके इसमें इस्वी में क्या हो जाएगा 150 इस्वी के अंतरगत जुनागेड अभी लेक को उत्कीन करवाया गया अब इसमें क्या है रुद्र दामन ने अपनी उपलब्धियों को अपनी शासन व्यवस्था को अपनी जो सीमाएं थी कि मैंने राजे कहां कहां तक किया इन सारी बातों को इसमें उपलब्ध लिखवाया साथ ही किस-किस राजाओं के साथ मेरे संबंदे थे और किन-किन को मैंने पराजित किया यह सारे चीज़े भी इसके अंतरगत लिखवाई गई अब यह जो लेक है यह संस्कृत की गद्य शैली में हमको मिलता है यानि कि यह काव्यात्मक जील थी इसका पुनर निर्मार करवाया इसका जीर्णोद्ध्वार करवाया और यही जीर्णोद्ध्वार को लिखवाना बहुती प्रमुक इसका विशय है तेकि सबसे पहले इसका इतिहास देखते हैं सबसे पहले इस जील का निर्मार जो चंद्रगुप्त मोरे है इस च प्रमुक था जिसका नम पुष्य गुप्त था इस प्रदेश में बांध बनवाकर सिचाई करवाया करता था तो उसने इस जील कर निर्मान करवाया ठीक है लेकिन फिर जब अशोक के राज्यकाल में यूनानी शासक आया है यूनानी शासक का नाम था तुशास्य इस तुशा मंदन का समय आया तो एक समय कौन सा दिन आया एक दिन आया कौन सा दिन उस्दिन का नाम है मार्वशिष कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा और यह प्रतिपदा लगभग 71 बहतर जो शक समवत बहतर के अंतरगत एक ऐसा दिन आया जो बहुत ही बवंडर लेकर आया और उसके कारण जो उसका बांध बना हुआ था जील का इस जील का चारों तरफ से ये बांध तूट जाता है और इस जील का जो पानी है पीने योग पानी है वो बिखर जाता है चारो अब वो दरारे इतनी बड़ी बड़ी थी कि जितने भी जो वैशे लोग थे या जो मंत्री थे इसमें कोई इंट्रस्ट ही नहीं ले रहा था कि इसमें हम कब तक काम करेंगे जब तक हम इसमें काम करेंगे तब तक हमारी हमर पूरी हो जाएगी बहुती बड़ी ये जील थी और पीने का बहुती उत्तम स्रोत हुआ करता था तो इस प्रकार सब मंत्रियों ने जब हाथ ख़़े कर दी है तब रुद्र दामन रुद्र दामन ने अपना एक अमाेत्य था उस अमाट्य का नाम दान किया और दान करके उस जील को बांध पुनर निर्मान करवाया और बहुत ही जल्दी ही ये बांध अच्छे से बन गया और पिछली बार जील जितनी थी उससे तीन गुना अधिक विस्तार करके जील को बनाया गया और इसलिए ये जब देखने में बहुत ही सुन्दर करके जन सहयों के लिए जनता के लिए इसने जील का जो निर्माण है उसको तीन गुना अधिक करके बनवाया यह जो 150 इश्वी के लगभग यह कारे उसने करवाया था अब देखिए यह इसकी जील के उपलब्दियों के अलावा यह जो रुद्रदमन का घिलेख है इसमें उस इसके बाद यह जो रुद्रदमन है यह बहुती प्रतापी राजा था इसके व्यक्तित्व के उपर भी इसमें काफी लिखा हुआ है एक तो बहुती उच्चे नतिक गुनों वाला यह व्यक्ति था युद्ध के अतिरिक्त अपने जीवन में आजीवन किसी की किसी का हत्या नहीं करूँगा किसी की वद किसी का वद नहीं करूँगा ऐसी प्रतिग्या की थी इसने और इस प्रतिग्या को सत्य करके दिखाया यह बहुती बड़ी वाद थी और साथ में शरणागत की रक्षा करना अपनी प्रजा को डाकू जंगली जानवर समस्त आधी व्याधियों से भयमुक्त करना न्याय करना नियम पूर्वक दैनिक दिंचर्या का पालन करना वीर और कुशल योध्धा की बाती अपने सामराज्य को बचाए रखना ये सारे इसमें नैतिक गुर्थ है तो इस प्रकार का ये जो वीर और शूर वीर प्रतापी राजा था इस बारे में बह कि यानिए कि यह जो दादा पोता करें एक राज में दो राजाओं का जब शासन होता है उसे द्वे राज शहासन कहता है तो दादा और पोता जबकि इनकी पिताजी की मृत्ति हो चुकी थी तो चश्टन और रुद्रदमन इन दोनों ने मिलकर के शासन किया था अब देखिए एक जो रुद्रदमन का अभिलेख है इसमें 11 पंक्ती में ये लेख लिखा हुआ है ये क्या कहते हैं कि जन्पदानाम जन्पदानाम स्ववीर्य जितानाम अनुरक्त सर्व प्रकृती नाम पूर्वापकारा वनत्यू पनी व्रिदानर्त सूराश्ट रस्ष्वा कुकुर प्रांत निशादानी नाम समग्र नाम तत्प्रभावाद्या काम विश्यनाम पती नाम सर्वक्षत्रा विशक्रता तो इस प्रकार से ये उस समय की संस्कृत में कुछ थोड़ा भोध अंतर था क्योंकि ये संस्कृत भाषा में लिखी हुई है और लिपी कौन से थी इसकी ब्राम्मी ये क्या कहते हैं इसका अर्थ क्या हुआ देखिए कि जनपदों को अपने बल स सिंदू, सोवीर, कुकुर, अबरांत, निशाद, आदि समस्त प्रदेशों को उसने जीता था और साथ ही वो कैसा था धर्म, अर्थ, अकाम के विश्यों का स्वामी था इस प्रकार से इस जो ये पंक्ति है इसका अर्थ हमें देखने को मिलता है इसके अंतरगत उसने जितन प्रकार का ये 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 शस्वी राजा था इसके अंतरगत उन्होंने एक बात और बताई है कि उन्होंने योध्य यानि की वीर उपाधी के कारण इसने क्या किया एक योध्य नाम के बल को उखाड़ा साथ ही एक साथ करनी नाम का एक पहुती प्रसिद राजा हुआ करता था उसे भी इसने पराजित किया इस प्रकार कामयोगलेक देखने को मिलता है आप देखते हैं इसके जो पहली लाइन आती है इस अभिलेक की उसको देखे वो क्या कहते हैं कि सिद्धम इदम तड़ागम सुदर्शनम गिरी नगराद कोपलम विस्तारायो यो मोय द्रड़नी संद की बद्धा द्रड़ सर्वपाल की त्वा परवत अप्पा यह क्या कहते हैं सिद्ध हो यह सुदर्शन जलाशय गिरी नगर से भी यानि कि दूर और समीप मिट्टी एवन पत्थरों की विस्तरित उच्चे संदी रही तो द्रड़पालकियों से बद्ध परवत के समान है यानि कि यह जो इन्होंने जील का निर्मान करवाया यह बहुत ही अच्छे प्रकार से करवाया है इसकी बाद कहते हैं कि मार्ग शीष बहुलंप्र स्रिष्टी व्रिष्टी नाम परजन्य यानि कि यह जो दूसरी पंक्ति हमको प्राप्त होती है इसकी यह इसमें यह बता करते हैं कि मार्ग शीष कृष्ण की प्रतिपदा को मेगो द्वारा अत्यंत व्रष्टी के कारण प्रतिवी में के समुद्र रूप हो जाने के कारण जो उड़ जयत यानि की रेवतक परवत नाम का जो परवत था उससे निकलने वाली जो सुवंड सिखता थी उन नदियों की अत्यदिक वेग हो जाने के कारण पूरी तरह से इसकी जो यह जीलों की यह जो तटबंद थे यह बिलकुल खराब हो गए यानि की तूट गए उसके बाद इस प्रकार से और उधारन आते हैं सत्य प्रतिग्ययन अन्यत रहाने की वह इस प्रकार का सत्य प्रतिग्य था कि जो उसने प्रतिग्या की कि मैं जीवन भर किसी भी प्रानी का वद नहीं करूँगा युद्ध की अतिरिक्त उसने इस प्रतिग्या को निभाया इसलिए वो बहुती उत्तम राजा था और प्रजा की रक्षा करने वाला राजा था प्रजा अवत्सल राजा था तो इस प्र शासन के विशय में भी एक बात यहां पर आती है कि उसका जो शासन था वो सुशाशन था यानि कि उसका जो राज्य था उसमें यानि कि संग्राम के सामने आये हुए शत्रू जो थे वो कांपते थे उसके कारण और चरणों में जुके वे अगर कोई लोग है तो उनको आयू प्रदान करता था यानि कि उनको अभय दान देता था को शरान में आ जाये तो उसे अभय दान देता था कि रची बात पूण जरूर करता था तो इस प्रकार से शुर्षासन था अब यह जो सामराज्य था यह प्रदेशों में विभकत था जिस प्रकाराज्देश कर निर्मान करवाया यह जो सामराज्य का केंद्र प्रशासन होता था केंद्र प्रबंद होता था इसमें दो प्रकार के मंत्री होते थे एक तो मती सचिव जो कि सला करते थे यानि कि योजनाय बनाते थे दूसरे कर्म सचिन जो भी उन्होंने योजनाय बनाई हैं उनको इंप्लिमेंट करते थे आप बात करते हैं रुद्र दमन जो है इसके अन्य उपलब्दियों की तो यह कहते हैं कि यह जो रुद्र दमन था यह बहुत ही ज्यानी शासक था यानि कि धर्मानु राग जो व्याकरण की रूप में से शब्द शास्त्र का ज्यान था, राजनीती की रूप में इसका ज्यान था, तो गंदर्व विद्या भी इसने सीखी हुई थी, इसकी अतिरिक्त अर्थ शास्त्र और न्याय का भी ये ग्याता रहा। प्रती दिन दान करना उत्तम लोगों का सम्मान करना इसका प्रती दिन का नियम था, इसके अतिरिक्त उसने अपने सुशासन के अंतरगत किया हुआ था कि जो अनूचित विवहार है, उससे दूर रहने वाले को उत्तम घोशित करना, स्थूल लक्ष बाला यानि के बड़े ल सोने चांदी वज्र वेदुर्य रत्न इत्यादी को पूरेद करना इस प्रकार इसके अंतरकत बदलाए गया है तो मुख्य रूप से इसके अंतरकत अंत में एक लाइन कहीं गई कि अपने शासन को प्रतिश्टित करते हुए स्वामी के धर्म यश्कीर्थी का विस्तार करते ह इस कारे को संपनी किया यानि कि कौन सा कारे जो जील है उसके पुनर निर्मान का कारे तो मुख्य दो बाते हैं इसमें रुद्र दमन के समस्त युद्ध और विजित प्रदेश यानि कि सामराज्य के विस्तार को दूसरी चीज इसने अपने सुशासन की विवस्था को और कि सुशासन जील कार पुनर निर्मार किस किस प्रकार से करवाया इन बातों को लिखवाना इस अभिले का मुख्य उद्धेश रहा तो इस प्रकार से ये कुछ इसकी प्रमुख बाते थी जो मैंने आपके साथ शेयर की ये आपसे सीधे सीधे इस रूप में भी पूछी जा सकती हैं अब आपको रुद्रधमन दिखा लेती हूँ ये है रुद्रधमन जो कि ब्रिटिश म्यूजियम में इस वक्त रखा हुआ है आप इस रुद्रधमन शासक को देख सकते हैं रुद्रधमन अभिलेक के अंतरगत इसी के गुरों का बखान किया गया है इसी की कारियो वीडियो में जारी रहेंगी आप वागिश्वरी चैनल पर बने रहेंगे आज का हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद उमीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी रहेगा अगर आपको ये उपयोगी लगता है तो इसे शेर जरूर कीजिए आज के लिए इतना ही धन्यवाद